आज बाजार में बहुत आ रहा है, बहुत बढ़िया मज़ा आ रहा है सर।
आ रहा है आपको?
जो वॉलेटाइल मूव्स आ रही हैं, आप एक तरफ मूड बना के जा ही नहीं सकते। स्क्रीन से दो मिनट भी आंखें हटाओगे देखो क्या हो जाता है। सुबह शुरुआत ठीक थी, उसके बाद हैवी सेलिंग आई और फिर मिड डे से जो रिकवरी आई है बढ़िया रही है। अब वो रिकवरी थोड़ी अटकती हुई दिख रही है, बट एक बार के लिए निचले स्तरों से तो बढ़िया रिकवरी बाजार ने दिखाई है। जी इक्कीस नौ सौ पर Nifty भी आते हुए दिखा था। मिड और स्मॉल कैप जहां पर भारी पिटाई फर्स्ट हाफ में हुई थी, सेकेंड हाफ में ये भी रिकवर हुए हैं।
कई बार मैं वो सवाल पूछता हूँ लोगों को कि अगर आपने कोई शेयर ख़रीदा है और भाग्य अच्छा प्रॉफिट बन गया, मुनाफा हो गया ठीक ठाक, उसमें ज़्यादा खुशी होती है या कई बार जब आपका शेयर घट जाए और घटने के बाद वापस भाव आए तो ज़्यादा खुशी होती है।
हम्म। हम्म।
तो ज़्यादातर लोगों का मानना है कि ज़्यादा खुशी तो उसी चीज़ में होती है, तो आपने लिया तीस चालीस परसेंट घट गया, फिर उम्मीद आप जब छोड़ देते कि अब तो इसका क्या भाव आएगा, ठीक है, तब जाके आपको खुशी होती है कि अरे यार बहुत अच्छा, जान छुट्टी, लाखों पाए, भाव आ गया, बच गए, नहीं तो पैसे लग जाते। ठीक उसी तरह से दूसरा सवाल इसके विपरीत वाला है, ज़्यादा दुख कब होता है? ज़्यादा दुख आपका स्टॉप लॉस ट्रिगर होता है तब होता है, या स्टॉप लॉस ट्रिगर होने के बाद जब आपका टारगेट वापस आ जाए जब ज़्यादा दुख होता है। ये वैसे हालांकि आप फेल हो जाए तो ज़्यादा दुख होता है, आपका दोस्त क्लास में फर्स्ट आ जाए तब ज़्यादा दुख होता है। दुख तो यही वाला हाल है आज कि एक तरफ तो दुख इस बात का कि स्टॉप लॉस ट्रिगर हो गया, छियालीस तीन सौ पच्चीस का हमने दिया था, इससे ज़्यादा दुख इस बात का है कि नीचे आने के बाद वापस उस लेवल के ऊपर आ गया।
जी। वापस आ गया, ऊपर ऊपर आ गया, बिल्कुल।
तो और हो सकता है छियालीस आठ सौ और सैंतालीस हज़ार आने वाले दिनों में भी देखने को मिले। तो अब ये ये पता लगाना मुश्किल काम है दुख किस में ज़्यादा है, लेकिन दुख तो है कि स्टॉप लॉस ट्रिगर होने के बाद वापस शानदार और रिकवरी भी क्या कमाल की हुई है।
अटेम्प्ट भी हो सकता
तो दो तीन चीज़ें हैं दीप जो बताना चाहता हूँ। पहला, बहुत ही स्मार्ट और शानदार रिकवरी आई है। आज की हमारी जो कॉल थी वो ये थी कि इक्कीस सात सौ पच्चीस, इक्कीस आठ सौ पच्चीस आपके लिए खरीदारी की जगह है और आज का लो एग्जैक्टली इक्कीस सात सौ दस का बना है। तो मार्केट बिल्कुल परफेक्ट सपोर्ट लेवल से घूमा है। पहली चीज़ ये है, सॉरी इक्कीस छः सौ पचहत्तर, इक्कीस सात सौ पचहत्तर हमने दी थी, उसी रेंज से आपके बीचों बीच से घुमा है। पहली चीज़। bank nifty जैसे हमने कहा भी कि पैंतालीस सात सौ छियालीस हज़ार इस रेंज में पक्का खरीदने ही खरीदना है, मेरे नाम से ज़रूर लेना। आज का लो पैंतालीस आठ सौ पच्चीस के आसपास का बना है, वहाँ से घुमा है और करीबन करीबन पैंतालीस छः सौ पचपन का हाई बनाया है। हाई इस बार जो बनाया वो और बेहतर बनाया। सुबह क्या है, सुबह का हाई जब हमने रिकमेंड किया था तब पाँच सौ पचहत्तर का हाई था, इस बार का हाई छः सौ पचपन का है। सो बढ़िया रिकवरी वहाँ से भी आई है। सो आई थिंक मार्केट थोड़े वॉलेटाइल हो रहे हैं और ये वॉलेटिलिटी एक अच्छी बात क्या है, सिर्फ Nifty bank Nifty में नहीं है, यहाँ तो ठीक है, ज़्यादा वॉलेटिलिटी मुझे जहाँ चाहिए वहाँ हो रही है और वो है mid cap small cap share. अब आप देखिए मिड कैप स्मॉल कैप का क्या हाल है। मिड कैप इंडेक्स अड़तीस पॉइंट नीचे, छः सौ सात सौ पॉइंट नीचे था मिड कैप इंडेक्स, जो अब अड़तीस पॉइंट ऊपर है। स्मॉल कैप इंडेक्स तीस पॉइंट, जो ढाई सौ दो सौ पॉइंट नीचे था वो अब तीस। सो मुझे वॉलेटिलिटी मिड कैप और स्मॉल कैप शेयरों में चाहिए क्योंकि इनमें बॉटम बनना जरूरी है और ये बॉटम तब बनेगा जब एक्सट्रीम वॉलेटिलिटी हो और वो एक दिन में नहीं होगी, दो तीन चार दिनों में, एक दो दिनों का प्रोसेस हो सकता है।
राइट।
सिमिलरली Nifty bank Nifty भी थोड़े यहाँ वॉलेटाइल हो सकते हैं। हो सकता है एक आध बार वापस आप इक्कीस छः सौ इक्कीस सात सौ की रेंज टेस्ट करें। हो सकता है आप वापस पैंतालीस हज़ार सात सौ छियालीस हज़ार की रेंज फिर से bank nifty पर टेस्ट करें। करे तो करने दे, कोई डरने घबराने की ज़रूरत नहीं है। एक आध बार और वॉलेटाइल होकर नीचे आएंगे और वहाँ से रिकवर करें। इंपॉर्टेंट जो कहते हैं ना बड़े फिलोसॉफी वाले लोग, इंपॉर्टेंट ये नहीं कि आप गिरे, इंपॉर्टेंट ये कि आप गिरने के बाद आप उठे क्या, उठने की कोशिश की क्या।
ठीक है,
तो ये मार्केट गिरने के बाद जो उठने की कोशिश कर रहा है ये इंपॉर्टेंट है। और ये एक दो बार करे, खाली एक बार में तो किसी भी हिम्मत होती है, पहली बार तो गिरा गिरा आदमी और उठता है, तीसरी बार गिरने के बाद उठता है क्या? तो तीसरी बार दूसरी बार गिरने के बाद वो वॉलेटिलिटी के बाद जब मार्केट ऊपर आएगा ना, वो स्ट्रेंथ उसकी सस्टेनेबल बनेगी, अच्छी बनेगी। सो मैं बाय ऑन डिप्स वाली स्ट्रेटजी में हूँ, पॉजिटिव साइड में हूँ, और इसलिए हूँ कि मैं मार्च का महीना नहीं देख रहा, मैं अप्रैल देख रहा हूँ और अप्रैल के बाद देख रहा हूँ। सो मेरी स्ट्रेटेजी बहुत क्लियर है। निचले स्तरों से स्मार्ट रिकवरी आई है। Nifty bank Nifty दोनों इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल पर जाकर रुके हैं, लेकिन बाईस हज़ार को पार करके टिकना Nifty के लिए जरूरी, तभी मजबूती होगी। नहीं तो पहली जो बाधा थी इक्कीस नौ सौ पच्चीस, वहीं पर आकर Nifty रुका। आज का ही इक्कीस नौ सौ तीस से देख लीजिए, तो पहले लेवल पे रुका तो रुका भी परफेक्ट लेवल पे। यहाँ से अभी तक मजबूत नहीं हुआ है बाजार, मेक नो मिस्टेक, बाजार मजबूत नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है।
यस,
मजबूत बाईस हज़ार के ऊपर ही होना शुरू होगा bank Nifty के लिए। और दूसरी चीज़, Panic में आपको खरीदारी करना है, मैं कल भी बोला हूँ, आज भी बोला हूँ, और Panic आए जहाँ भी, चाहे वो मिड कैप्स में आए चाहे Nifty में आए, जहाँ भी आपको Panic दिखे Panic में लेना है, वो स्ट्रेटजी एकदम सही है। इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल पे लीजिए, Panic पे लीजिए, उतार चढ़ाव बना रहेगा। ट्रेडिंग कर रहे हैं, प्रॉफिट लेते रहिए, और इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको जो भी खरीद रहे हैं मार्च के महीने में नहीं बेचना है।
मार्च के महीने में नहीं बेचना है,
जो अगर इन्वेस्टर हैं तो जो भी ले रहे हैं मार्च में नहीं, आपको तीन महीने के View से पैसा लगाना है।
समझ गया,
पहले बन जाए तो मस्त रहो, तीन महीने के View से लगा, बोला लेने के बाद मैं तीन महीने तक रखूंगा, नीचे आ गया तो देखूंगा नहीं, और लूँगा तो लगूंगा, नहीं लगूंगा तो कोई बात नहीं। ये इन्वेस्टर के लिए। लेकिन जो ट्रेडर है, ट्रेडिंग प्रॉफिट आता है, लेते रहिए, वापस देते रहिए, लेते रहिए। ये सिंपल आपकी बची हुई स्ट्रेटजी।
लेते रहिए देते।
और बाकी ढाई बजे के डेटा मेरा बहुत बढ़िया तैयार हो रहे हैं। bank Nifty की वीकली एक्सपायरी के दिन बहुत काम किया है दीप।
चलिए <laughs> बढ़िया है। वैसे काम आपके आज सुबह वाले स्टॉक्स ने भी किया है, आइशर साइंट दोनों में हमें अच्छा एक्शन मिला है। आइशर तो खैर बढ़िया मूव दिखाई रहा है।
एक और हाँ बिल्कुल स्टॉक इन एक्शन है मेरे पास में, और वो स्टॉक इन एक्शन इतना खतरनाक वाला एक्शन वाला है जिसमें एक्शन नहीं होना चाहिए लेकिन हो रहा है।
एक स्टॉक इन फोकस और लेकर आए हैं, स्टॉक इन एक्शन बताएं, नहीं होना चाहिए पर हो रहा है।
इंडस टावर, आशीष सर का भी बड़ा फेवरेट है।
इंडस टावर, हाँ यस ऑफ कोर्स जी,
कल बैन में आया, और कल बैन में आने की वजह ये थी कि कल लोगों को लगा कि एक खबर घूमी थी कि भाई इसमें एक बड़ी ब्लॉक डील होने वाली है, और वो ब्लॉक डील 210 से 220 रुपए की रेंज में होगी। वोडाफोन की कोई पेरेंट कंपनी जो इंडस टावर में अपनी स्टेक है वो बेचेगी।
बेचेगी गया, करेक्ट
धड़ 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 स्टॉक 225 रुपये तक गया, बंद होते होते वापस 240 आया, बैन में आ गया, और आज कहीं दूर दूर तक उस ब्लॉक डील की खबर का नामो निशान नहीं, <laughs> सांप सूंघ गया। और सांप सूंघने पर ये शॉर्ट कवरिंग है जो पाँच परसेंट बिना, मैं आज इसको buy stock of the day देने वाला था, क्योंकि पिछले हफ्ते में हमने एक बार इसको इंडस टावर को खरीदने की राय भी दी है, हम इस स्टॉक पर पॉजिटिव और बुलिश हैं, लेकिन बैन में था इसलिए मैंने दिया नहीं।
जी, यस यस यस,
लेकिन ये शॉर्ट कवरिंग का कमाल है। अब देखते हैं नो डाउट अगर डील की खबर आई तो थोड़ा घटेगा, लेकिन डील की खबर के बाद घटेगा तब लेना है।
लेकिन ओके,
देखेंगे तब कितनी बड़ी डील होती है, किस प्राइस पर होती है, लास्ट लोट होता है, क्या होता है, वो देखना होगा, बट वहाँ पर आपको लेना चाहिए।
वहां पर
लेकिन फिलहाल आपके लिए ये Indus Tower stock in action short covering दिखाता हुआ बैन में जाने के बाद।
ओके, तो शॉर्ट कवरिंग दिखा रहा है इंडस टावर और इस पर रखिए नजर, बढ़िया एक्शन आ रहा है। आइए कुछ और स्टॉक्स जो फोकस में है खबरों के दम पर ये भी जान लेते हैं। नुपुर है हमारे साथ, नुपुर बताएं कौन से हैं स्टॉक्स?